Learn2Trade के सेशन नंबर 35 में दोस्तों आपका स्वागत है। ये है ऑप्शंस का क्लास नंबर 3 और मैं सिखा रहा हूँ Options Trading अन्नपूर्णा जी को और आपको। सब हेलो, कैसे हैं?
Hello sir. Good sir.
सबको सिखा रहे हैं हम लोग, सबको सिखा रहे हैं। बहुत अच्छा लग रहा है मुझे। What a lovely response I am getting. By the way, if you are confused why we are in, we are wearing the same dress, is because we recorded the same day.
Right.
<laughs> So last video we talked about option chain.
Hmm.
Okay, was it complicated?
So not that complicated, but I need to look into it again.
हाँ, थोड़ा आपको देखना पड़ेगा। और सुनिए, आप एक काम कर सकते हैं, आप अगर एनएसई के वेबसाइट से आपको कॉम्प्लिकेशन लगता है तो StockEdge में भी Option Chain है, बट एनएसई के वेबसाइट बेटर है।
Okay. हम्म, ठीक है सर।
मैं आपको बताऊंगा StockEdge में Option Chain को कैसे यूज करना है, बट अभी जब आप चालू कर रहे हैं ना, एनएसई के वेबसाइट से चालू करिए, ठीक है।
ओके।
एक और वेबसाइट है जो आपको देखना ही है क्योंकि आप सीख रहे हैं। मैंने लास्ट टाइम भी आपको बताया था, Elearnoptions dot com.
Right sir.
ये बड़ा प्यारा वेबसाइट हमने बनाया है। इसमें हमने फ्री लर्निंग इंग्लिश में पूरा दे दिया ऑप्शंस पे। So anyone who is interested in learning options free in English, basic सारे, हाई फाई एडवांस कॉन्सेप्ट नहीं है इसमें, बेसिक जो एंट्री लेवल पे कॉन्सेप्ट्स होते हैं वो सारे हमने इसके अंदर भी डाल दिया है, फ्री ऑफ कॉस्ट। कि इंटर ऑप्शंस क्या होते हैं, कॉल ऑप्शन क्या होता है, पुट ऑप्शन क्या है, पे ऑफ कैसे वर्क होता है, स्ट्रैटेजीज, इतने सारे स्ट्रैटेजीज है। हम सारे स्ट्रैटेजीज पे चर्चा भी करेंगे बाद में, जैसे लॉन्ग करेंगे, शॉर्ट, ये तो हमने डिस्कस कर लिया कि कॉल ऑप्शन लॉन्ग करते हैं तो क्या पे ऑफ होता है, कॉल ऑप्शन शॉर्ट करते हैं तो क्या पे ऑफ होता है, वो सारी चीज़ें डिस्कस हम लोग कर चुके हैं।
ओके। हम्म।
स्ट्रैटेजीज वगैरह हम लोग और डिस्कस करेंगे एडवांस में। और greeks, तो आज का हमारा चर्चा का मुद्दा है वो है greeks. Greeks, greeks, greeks को greeks क्यों बोलते हैं? greeks क्यों बोलते हैं?
सर मैथ्स में भी है आई थिंक।
वही मैथ्स में भी है ना ये greeks.
Right sir.
और greeks ये वर्ड्स जो है delta, gamma, theta, vega, ये सब greeks कैरेक्टर्स है ना, तो शायद इसीलिए greeks बोलते होंगे।
हम्म।
But anyways, that's not the real point. Point is, जब हम ऑप्शंस की बात करते हैं उस पर इतने सारे परमुटेशन कॉम्बिनेशंस हो सकते हैं, because it is not just one instrument. No, last time I talked about it that Reliance का 1230 का कॉल ऑप्शन अपने आप एक इंस्ट्रूमेंट है, 1250 का कॉल ऑप्शन एक अपने आप में इंस्ट्रूमेंट है।
हम्म।
तो so so many instruments, you can do multiple permutation and combinations, and you have to define your objective of a trade.
hmm. hmm. Hmm.
हम्म।
फ्यूचर्स के अंदर में तो सीधा एक ही बात करना है, तेजी खेलना है कि मंदी खेलना है।
हम्म। राइट।
कैश पे भी वही करना है कि लेना है कि बेचना है।
हम्म।
बट ऑप्शंस के अंदर में you can create lot of strategies with a defined objective, and your objective should be around these Greeks.
Okay. हम्म।
मतलब एक मोटा मोटी मैं बात बता रहा हूँ कि आप कुछ भी अगर ऑप्शंस में करने की बात कर रहे हैं तो ये greeks के अराउंड आपको डिसीजन मेकिंग करना पड़ेगा कि क्या मैं delta की बात को खेलने की बात कर रही हूँ, क्या मैं gamma के लिए काम कर रही हूँ, क्या मैं theta के लिए काम कर रही हूँ, क्या मैं vega या rho के लिए काम कर रही हूँ।
हम्म। ओके।
ठीक है, तो एक एक करके सारे ग्रीक समझते हैं और एकदम भी आप इसको ग्रीक मत समझिएगा।
हम्म।
<laughs> ऐसा मत समझिएगा कि ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड है और मेरे समझ में ही आएगा। बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है, बड़ा बड़ा हेवी हेवी जार्गन यूज करके इसको कॉम्प्लिकेशन बना देते हैं, बट बड़ा सिंपल कॉन्सेप्ट है।
ओके।
ठीक है, अगर आप इंग्लिश में if you want to learn, uh, Greeks in English basics, then go through these videos which we have created, which will explain you exactly what these Greeks are and what are the implication of these Greeks.
hmm.
Okay, कर लीजिएगा, ठीक है।
Okay. ठीक है सर।
uh, लेकिन एक बार मैं अपने अंदाज में सिखाता हूं आपको कि greeks क्या है। एक और वेबसाइट है, बड़ी प्यारी वेबसाइट है ऑप्शंस के लिए। अगर आपको अब आगे बढ़ना है, ऑप्शंस अगर trading करना है, तो ये वेबसाइट डेफिनेटली आपको करनी होगी।
हम्म।
ये हमारी वेबसाइट नहीं है, फॉर अ चेंज मैं अपनी वेबसाइट की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं एक तीसरी वेबसाइट की बात कर रहा हूँ, अ, जिसको मैं भी यूज़ करता हूँ। वो वेबसाइट है Opstra, opstra dot define edge dot com. बड़े प्यारे लोग हैं, डिफाइन एज पुणे बेस्ड कंपनी है, बहुत अच्छे लोग हैं। तो उन्होंने बड़ा उम्दा टूल बना रखा है, जैसे हमने प्यारा सा StockEdge बना रखा है, इन्होंने प्यारा सा Opstra बना रखा है। ठीक है, तो ऑप्शन से रिलेटेड कुछ भी आपको एनालिसिस करना है तो ये टूल को आपको यूज़ करना है। ठीक है,
Okay sir.
आप इस टूल में जाएंगे तो आप यहाँ लॉगिन कर लीजिए, फ्री लॉगिन है तो कोई पैसा नहीं देना होगा लॉगिन के लिए, but obviously premium features use करने के लिए आपको सब्सक्राइब करना होगा, वो शायद आपको करना पड़ जाए बाद में, मैं आपको बताऊंगा उसके क्या फ़ायदे हैं, बट अभी आप जो मैं दिखा रहा हूँ वो देखने की कोशिश करें। ठीक है, तो एग्जाम्पल ले लेते हैं कि सपोज मैं ऑप्शंस में यहाँ पे Opstra option strategy builder है, तो चलिए चलते हैं एक स्ट्रैटेजी बना लेते हैं। तो गेट स्टार्टेड, ये आप strategy word get use to this strategy word, because options की जब बात हो रही है ना तो स्ट्रैटेजी स्ट्रैटेजी की बातें होंगी, डोंट गेट कंफ्यूज्ड।
हम्म।
यह निफ्टी हमने लास्ट टाइम भी डिस्कस किया था, तो चलिए निफ्टी याद है लास्ट वीडियो में अपन लोगों ने बात किया था कि निफ्टी में 16,000 का कॉल ऑप्शन के अंदर में बहुत ओपन इंटरेस्ट खड़ा है और 15,500 का पुट ऑप्शन में ओपन इंटरेस्ट खड़ा है, मतलब वो एक रेंज है।
राइट।
ठीक है, एक स्ट्रैटेजी बनाते हैं कि सपोज मुझे लग रहा है कि मार्केट यहाँ से तेज होगा,
हम्म। यस।
लग सकता है ना मुझे, तो मैं क्या करूँगा, या तो मैं फ्यूचर्स खरीद लूँगा या मैं कैश मार्केट में खरीद लूँगा, बट बहुत घबराहट होती है फ्यूचर खरीदने।
हम्म। हम्म।
एक तो फ्यूचर खरीदते हैं तो ऑब्वियसली मार्जिन रिक्वायरमेंट बहुत हाई होती है।
हम्म।
मैंने आपको समझाया था जब हम लोग मार्जिन का डिस्कशन कर रहे थे तो ऑप्शन से ओरिएंटेड भी मार्जिन का डिस्कशन अपने को करना होगा, जो मैं लेटर पार्ट ऑफ वीडियो में करूंगा, और उसके क्या फ़ायदे हैं, कैसे छोटे कैपिटल से आप बड़ा पोजीशन बिल्ड कर सकते हैं मार्केट में।
हम्म।
तो फ्यूचर में अगर हम कुछ लेते हैं तो उसमें घबराहट बहुत होती है, डेली मार्क टू मार्केट होता है, मार्जिन ज़्यादा लगती है। कैश मार्केट के अंदर में काम करते हैं तो पूरा पैसा आपको देना पड़ता है, और निफ्टी में कैश मार्केट में काम करोगे तो ईटीएफ आपको लेना पड़ेगा, which is I mean you do probably don't like to do that.
हम्म।
अगर आप ट्रेड कर रहे हो तो, इन्वेस्ट कर रहे हैं तो ईटीएफ इज बेटर। तो आप ऑप्शंस के अंदर में सपोज काम करना चाह रहे हैं, आप बाई करना चाह रहे हैं मार्केट को, तो आपके पास इतने सारे स्ट्राइक प्राइस हैं, तो कौन सा स्ट्राइक प्राइस बाई करूं?
ओके। हम्म।
आपको आपको डिसाइड करना होगा कि कौन सा स्ट्राइक प्राइस आपको लगता है कि बाई करने से मेरे को सबसे ज़्यादा रिटर्न मिलने की संभावना है।
ओके।
तो अगर मैं 16,000 का स्ट्राइक प्राइस को बाई करूंगी तो प्रीमियम कम है, लेकिन अभी का प्राइस से 16,000 जाने का जो जर्नी है, वो जर्नी में वो 16,000 का स्ट्राइक प्राइस का प्रीमियम उतना नहीं बढ़ेगा जितना अभी का स्ट्राइक प्राइस का प्रीमियम बढ़ेगा।
हम्म। हम्म।
एक बार इस कॉन्सेप्ट को और मैं समझा देता हूँ।
Okay.
Let's go to option chain of Nifty. So ये अलग अलग ऑप्शन प्रीमियम है, ठीक है।
हम्म।
अभी आज का डेट में दाम है निफ्टी का अठारह पंद्रह हजार आठ सौ पचास।
हम्म।
तो पंद्रह हजार आठ सौ पचास का कॉल ऑप्शन का दाम है 68,
राइट।
ठीक है।
हम्म।
अगर मुझे तेजी खेलनी है मार्केट में तो मैं इसको अगर खरीदूंगा, 15,850 का कॉल ऑप्शन खरीदूंगा, और निफ्टी अगर यहां से 100 पॉइंट तेज होता है, मतलब वो पंद्रह हजार आठ नौ सौ पचास हो जाता है, तो ये जो 68 का प्रीमियम है, ये प्रीमियम क्या 68 का 168 हो जाएगा?
हम्म। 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 नहीं।
नहीं, देख लेते। 15,850 का प्रीमियम आज के रेट में 68 है, और हम बात करें 15,950 जब हो जाएगा तो प्रीमियम क्या होगा?
राइट।
अगर हम आज देख लेते हैं 15,750 का कॉल का प्रीमियम क्या है, तो उसी सिनेरियो की तो हम बात कर रहे हैं, उसका प्रीमियम कितना है?
हम्म। राइट।
131।
हम्म।
तो 68 का अगर सब चीज कांस्टेंट है तो यही 68 तो 100 पॉइंट के बाद में 131 हो जाएगा, मतलब कितना बढ़ जाएगा?
राइट।
68 माइनस इकतीस इज तकरीबन
Seventy. Sixty five seventy.
तकरीबन 65।
हम्म। राइट।
मतलब मार्केट अगर 100 पॉइंट बढ़ा तो प्रीमियम बढ़ेगा तकरीबन 65।
राइट।
इसका मतलब वन इज टू वन रिलेशनशिप नहीं है, ऑल्दो 65 नहीं बढ़ेगा, वो आधा बढ़ता है।
हम्म। हम्म। ओके।
तो the relationship between underline price, जो प्राइस मार्केट का बढ़ेगा और कॉल का या पुट का प्रीमियम का दाम बढ़ेगा या घटेगा, that relationship is called delta.
हम्म।
अच्छा।
और एट द मनी पे delta हमेशा पॉइंट फाइव होता है।
ओके।
इसका मतलब 15,850 का स्ट्राइक प्राइस का कॉल ऑप्शन का delta है पॉइंट फाइव।
हम्म।
अगर मार्केट 100 पॉइंट बढ़ा तो ये 50 पॉइंट बढ़ेगा, इसका मतलब 68 प्लस 50 मतलब ये हो जाएगा 118 अगर मार्केट 100 पॉइंट बढ़ा तो।
ओके। ओके।
और पुट के केस में delta होता है माइनस पॉइंट फाइव। माइनस क्यों होता है?
हम्म।
बिकॉज पुट और मार्केट में इनवर्स रिलेशनशिप है। अगर मार्केट 100 पॉइंट बढ़ा तो पुट 50 पॉइंट गिर जाएगा।
हम्म। गिर जाएगा। राइट।
तो ये जो दाम अभी तिहत्तर है, ये दाम 100 पॉइंट के बाद में हो जाएगा तिहत्तर माइनस पचास विच इज ऑलमोस्ट 23।
हम्म। Okay okay right.
ये हो गया सिंपल सिंपल मैथमेटिक्स की एट द मनी का पॉइंट फाइव होता है, जितना आप इन द मनी जाते हो उतना पॉइंट फाइव बढ़ता है, और जितना डीप इन द मनी जाओगे उतना ऑप्शन का दाम रिएक्टिव टू अंडरलाइन का price is high.
हम्म। हम्म। Okay okay.
तो delta जो है उसका जनरल ग्राफ जो होता है वो ऐसा होता है, वन से लेके ऑलमोस्ट वन से लेके जीरो तक in case of call option, और in case of put option almost minus one से लेके जीरो तक, ऑलमोस्ट जीरो तक।
हम्म। हम्म। right. जीरो तक। ओके।
इसका रीजन ये है कि at the money deep and in the money हम जाएंगे, जैसे तेरह हजार का कॉल ऑप्शन का delta will be almost one, मतलब अगर मार्केट सौ पॉइंट बढ़ेगा तो ये भी सौ पॉइंट बढ़ जाएगा,
हम्म। हम्म। अच्छा सर, इसमें कोई टाइम का भी वो होता है क्या पैरामीटर?
ऑलमोस्ट वन,
ओके।
जो जिसको बोलते हैं theta, वो बताएगा।
ओके।
बट अभी बाकी पैरामीटर्स को कांस्टेंट रखो, खाली अभी delta के बारे में सोचो।
ओके। ओके।
तो delta for call option ranges between almost zero to almost one, exact zero exact one नहीं होगा, होगा एक्सपायरी वाले दिन होगा, क्योंकि उस वक्त अगर उसी दिन एक्सपायरी है तो फिर market will react as per underlying in most of the situation.
Right. ओके। अच्छा। हम्म।
उसको gamma बोलते हैं, बट मैं उसमें अभी नहीं जा रहा हूं, आपके लिए बहुत सिंपल कर रहा हूं मैं कि delta इज कॉल ऑप्शन का almost one and almost zero.
Can be between any price.
हाँ, मतलब जितना आप इन द मनी में जाएंगे उतना वो वन की तरफ होगा, जितना आप out of the money में जाएंगे उतना वो जीरो की तरफ होगा।
ओके।
और एट द मनी में delta क्या होगा? पॉइंट फाइव।
राइट।
तो delta का ग्राफ हमेशा ऐसे होता है in case of call option, ऐसे out of the money, deep in the money और एट द मनी पे जीरो।
हम्म।
पुट ऑप्शन का ऐसे होता है, आउट ऑफ द मनी में almost minus zero, deep in the money में ऑलमोस्ट माइनस वन और एट द मनी में माइनस पॉइंट फाइव।
ओके। हम्म। हम्म। ओके, गॉट इट।
ठीक है, अब प्रश्न ये आता है कि सर मुझे अगर तेजी खेलना है तो मुझे कौन सा स्ट्राइक प्राइस लेना चाहिए? अगर आप एट द मनी का ले रहे हैं तो इंपैक्ट इज पॉइंट फाइव, अगर आप इन द मनी का लेंगे तो इंपैक्ट ज्यादा मिलेगा, लेकिन जितना आप इन द मनी जाएंगे उतना प्रीमियम का दाम,
हम्म। बढ़ता जाएगा, ज़्यादा करना पड़ेगा।
इसका मतलब आपको इन्वेस्टमेंट ज्यादा करना है। जितना आप आउट ऑफ द मनी जाएंगे उतना इंपैक्ट कम है, प्रीमियम का दाम कम है लेकिन इंपैक्ट भी कम है।
हम्म। राइट।
तो टिपिकली लोग एक गलती करते हैं, उनको लगता है ये तो सस्ता प्रीमियम है, एक काम करते हैं सोलह हजार का कॉल ले लेते हैं, सत्रह रुपये में मिल जाएगा।
हम्म। हम्म।
सोलह हजार का कॉल सत्रह रुपये में मिल जाएगा, वो ले लेते हैं, अगर मार्केट सोलह हजार हुआ तो मेरे पैसे बच जाएंगे।
हम्म। राइट।
लेकिन लोग ये नहीं समझते हैं कि भैया इसका delta कम है, तो जब तक मार्केट सोलह हजार होगा इसका क्योंकि delta कम है, अगर मार्केट 200 पॉइंट बढ़ा तो ये उतना बढ़ेगा ही नहीं, तो तेजी पूरा मार्केट का आप खेल ही नहीं पाएंगे क्योंकि इसका delta कम है।
हम्म। Okay okay, got it.
So you should always have a balance कि वो स्ट्राइक प्राइस जिसका delta शुड बी मॉडरेट, ताकि मार्केट बढ़े तो उसका delta भी बढ़े और प्रीमियम का भी वैल्यू बहुत ज़्यादा ना हो,
हम्म। तो प्रेफरेबली कि अ, अगर delta ज़्यादा हो तो I should bet on that more. Okay.
लेकिन प्रीमियम ज़्यादा देना पड़ेगा।
राइट.
तो फिर तो आप तेरह हज़ार का कॉल ऑप्शन ले लीजिए ना,
राइट.
अट्ठाईस सौ पचास रुपये देना पड़ेगा।
हम्म।
तो इसीलिए at the money is better, क्योंकि एट द मनी में delta भी पॉइंट फाइव है, प्रीमियम इन्वेस्टमेंट भी मॉडरेट है, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा और ऐसा नहीं कि बहुत कम है, और प्रोबेबिलिटी कि स्टॉक एट द मनी से ऊपर जाएगा वो भी हाई है।
Okay, got it. हम्म। हम्म। हाँ, ये ओके, गॉट इट सर।
अब उसके बाद जो जो पॉइंटर्स हैं, ये टाइम वैल्यू और ये सब, ये सब अपने आएंगे, बट अभी delta को आप पूरी तरीके से समझ गए ना कि एट द मनी मतलब पॉइंट फाइव, तो कभी भी अगर आपको ले के काम करना है तो मैं कभी भी एडवाइस नहीं करता हूं कि आप आउट ऑफ द मनी लीजिए, because out of the money हमेशा सस्ता दिखेगा, बट जो सस्ता है कोई ना कोई रीज़न है क्यों वो सस्ता है, जो महंगा है कोई ना कोई रीज़न है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इन केस ऑफ ऑप्शंस जो चीज़ महंगी है इसका मतलब उसमें प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है कि आपको वो कमाई देगा, इसीलिए वो महंगा है।
हम्म।
अगर मैं इन द मनी को लेता हूं तो प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है ना कि आपके पैसे बनेंगे, बिकॉज जो चीज़ ऑलरेडी इन द मनी है वो आपको पैसे देने के ज़्यादा पॉसिबिलिटीज रखती है।
हम्म। हम्म। Got it.
ठीक है, तो अब यार opstra में चलते हैं और मान लेते हैं कि अभी का स्ट्राइक प्राइस को हम खरीद रहे हैं, उनतीस जुलाई का एक्सपायरी, नहीं उनतीस जुलाई नहीं, वो तो एक्सपायर होने वाला, तो दूर वाला चलते हैं, छब्बीस अगस्त वाला चलते हैं। इसका मेरे को निफ्टी का ऑप्शंस का स्ट्राइक प्राइस कौन सा लेना है, current strike price at the money क्या है, पंद्रह हजार आठ सौ पचास, ठीक है, तो पंद्रह हजार आठ सौ पचास का कॉल ऑप्शन मेरे को बाई करना है, ठीक है, ऐड पोजीशन।
हम्म।
तो ये इसको बोलते हैं पे ऑफ डायग्राम। तो 28 अगस्त का 15,850 का कॉल का दाम है 231 रुपया।
हम्म।
तो आप देखो 231 रुपये में इसने बाई कर लिया, 229 के करीब है।
हम्म।
तो अठारह हजार आठ, पंद्रह हजार आठ सौ पचास प्लस दो सौ तीस is my break even point,
हम्म। हम्म।
which is almost सोलह हजार, अ, छप्पन।
राइट।
सोलह हजार छप्पन के ऊपर जाएगा तो मेरा बहुत प्रॉफिट होगा, अनलिमिटेड प्रॉफिट है, और उसके नीचे रहेगा तो मेरा लिमिटेड लॉस है।
Got it. Got it.
तो हर स्ट्रैटेजी, Option Strategy को आपको पे ऑफ पे कन्वर्ट करना पड़ेगा और वो पे ऑफ डायग्राम आपको बताएगा कि इसका, इस स्ट्रैटेजी का मेरा क्या इंपैक्ट हो सकता है।
हम्म।
So get into that habit of creating a payoff diagram, and Opstra is a brilliant platform for that payoff diagram.
Okay.
ठीक है, मेरा मुद्दा आपको सिखाने का था greeks.
ओके।
तो इस स्ट्रैटेजी में greeks देख लेते हैं कि greeks क्या बोलते हैं। देखो यहाँ greeks में greeks क्या बता रहे हैं, delta, theta, gamma और vega. एक बार gamma को छोड़ देते हैं, delta, theta और vega.
ठीक है। हाँ।
Delta is the impact of change in the price of the underlying, उसका क्या इंपैक्ट मेरा पे ऑफ में होगा। तो इसका delta इज 53 रुपी। इसका मतलब अगर निफ्टी 100 पॉइंट बढ़ता है तो आपको तिरपन रुपया का प्रॉफिट होगा।
हम्म। राइट।
ठीक है,
राइट।
theta is minus three forty one. Now what is theta? मैंने आपको बताया था कि महाभारत में समय बलवान है, ठीक है, और समय तो हर मोमेंट टिक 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 करता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
And there is a concept of time value of money.
Hmm.
What is that concept? That 10 rupee today is not worth 10 rupee after 2 days, because कोई भी आपको 10 रुपया देगा आपको थोड़ा ब्याज मांगेगा।
राइट।
तो अगर किसी ने भी आपको ऑप्शन प्रीमियम बेचा है तो वो एवरी मोमेंट वो उसका कमाई करना चाहता है।
हम्म।
जैसे जैसे दिन बीतता जाएगा वैसे वैसे उसका कमाई बुक होता जाएगा।
हम्म। राइट।
तो अगर 50 रुपया प्रीमियम मुझे मिला है तो वो premium is spread over a period of time, and there is a concept of continuous compounding where every moment you are compounding that premium.
हम्म। hmm. हम्म।
इसका मतलब हर दिन कुछ ना कुछ पैसा वो ऑप्शन सेलर आपसे कमाता जा रहा है, कमाता जा रहा है, और वो प्रीमियम का वैल्यू कम होता जा रहा है।
ओके।
तो अगर आपने प्रीमियम खरीदा है तो एक नेचुरल प्रोसेस के दौरान एक्सपायरी तक उसका प्रीमियम का वैल्यू ऐसे घटता जाएगा, घटता जाएगा।
हम्म। ओके, तो प्रीमियम का value is also variable with time.
Correct.
Okay.
आपने आइस देखा, आइस क्यूब्स?
Yes.
हाँ, आइस क्यूब्स को बाहर रख दीजिए तो क्या होता है?
यस। हम्म। पिघलने लग जाएगा क्योंकि sir it reacts to the environment, the change in temperature.
क्यों?
राइट.
तो अगर आपने ऑप्शंस को बाई कर रखा है तो वो बर्फ है, आइस क्यूब है, वो धीरे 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 गलेगा और पानी बन जाएगा।
Hmm. Right, right.
ठीक है, अनटिल उसके अंदर में इंट्रिंसिक वैल्यू है, बिकॉज अगर इंट्रिंसिक वैल्यू रह गया तो उतना उसका वैल्यू रह जाएगा।
ओके. Hmm. हम्म। हाँ।
ठीक है, एक ग्लास के अंदर में आइस क्यूब डाल दीजिए
हम्म।
तो वो धीरे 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 पिघल के पानी हो गया, लेकिन वो ग्लास का शेप तो ले ही लेगा, क्योंकि वो तो बेर मिनिमम उसका वैल्यू होना ही चाहिए, क्योंकि ग्लास में आपने उसको डाल दिया है।
हम्म। राइट।
तो intrinsic value is basically the difference between जो स्ट्राइक प्राइस है और जो क्लोजिंग प्राइस है।
हम्म। हम्म।
अगर क्लोजिंग प्राइस कॉल ऑप्शन के केस में अगर क्लोजिंग प्राइस स्ट्राइक प्राइस से ज़्यादा है, इसका इंट्रिंसिक वैल्यू बहुत ज़्यादा है।
हम्म। ओके।
अगर क्लोजिंग प्राइस स्ट्राइक प्राइस से कम है, इसका मतलब इंट्रिंसिक वैल्यू जीरो है।
अच्छा।
उसका कोई वर्थ ही नहीं होना चाहिए ना। जो चीज़ का शेयर का दाम ही स्ट्राइक प्राइस के नीचे चला गया है, उसका तो जीरो वर्थ होना चाहिए, right.
हम्म, right.
So theta is basically ये जो आ, पानी पिघल रहा है, जो आइस पिघल रही है वो है। तो सेलर को ये पैसा मिलता जाएगा, मिलता जाएगा और आपका ये पैसा रोज लगता जाएगा, लगता जाएगा।
हम्म।
सपोज आपने इंश्योरेंस करवाया, लाइफ इंश्योरेंस, ठीक है, और लाइफ इंश्योरेंस को तो प्रीमियम हर साल देना पड़ेगा।
यस। हम्म।
कोई, कोई, uh, there is a person, there is a man, उसको स्मोकिंग की आदत लग गई, तो जो लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है उसको पता लग गया, तो क्या हुआ, लाइफ इंश्योरेंस कंपनी बोलेगा तेरा प्रीमियम बढ़ेगा क्योंकि तेरा ऊपर जाने का चांस बहुत हाई हो गया, तो स्मोकिंग चालू कर दिया,
hmm. हम्म। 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 राइट। राइट।
राइट।
राइट।
इसका मतलब इंश्योरेंस कंपनी को घबराहट हो गया कि ये स्मोकिंग चालू कर दिया, ये तो जल्दी जाएगा, ये जाएगा, इसके चक्कर में मेरे को पैसा देना पड़ेगा, तो प्रीमियम तो बढ़ाओ।
हम्म। हम्म।
Vega is basically heart beat, जितना ज़्यादा घबराहट उतना ज़्यादा प्रीमियम का वैल्यू।
हम्म।
vega को जब भी सोचो हमेशा ऑप्शन सेलर पर्सपेक्टिव से सोचो, बिकॉज वो सेलर vega के आधार पे डिसाइड करता है, वॉलेटिलिटी के आधार पे डिसाइड करता है कि मेरे को प्रीमियम कितना लेना चाहिए।
हम्म। हम्म।
Higher the volatility, higher the घबराहट, higher would be the premium value which is getting reflected through vega.
Right.
एक तरीका बताऊं, एक हैक बताऊं याद रखने का। Vega volatility, theta time, delta the, uh, decimal impact of the underlying.
Right.
तो दिस रो एक और है जो मैं अभी नहीं बता रहा हूँ, because rho is basically interest rates, R H O, कि जितना ज़्यादा इंटरेस्ट रेट्स चेंज होने वाले हैं दुनिया देश में, उतना ज़्यादा प्रीमियम में उसका इम्पैक्ट आएगा।
हम्म। ओके।
वो बहुत ही लॉन्ग डेटेड ऑप्शंस के अंदर में वैलिड है, हमारे केस के अंदर में रो का एप्लीकेशन उतना नहीं है। तो वोलेटिलिटी को रिफ्लेक्ट कराता है vega. अगर vega बता रहा है अठारह सौ तिरालीस, इसका मतलब अगर वोलेटिलिटी बढ़ा
हम्म। हम्म।
एक परसेंट से तो आपको अठारह सौ तिरालीस रुपये और मिल जाएगा।
ओ
इसका मतलब ऑप्शन प्रीमियम का भाव बढ़ जाएगा बिकॉज वॉलेटिलिटी बढ़ा एक परसेंट से।
हम्म हम्म
अब वो वॉलेटिलिटी क्या बोला है? Option Chain में जब हमने डिस्कस कर रहे थे तो आपने वो देखा था कॉन्सेप्ट आईवी इंप्लाइड वॉलेटिलिटी।
यस
जब हम जब हम वॉलेटिलिटी की बात करते हैं तो हम आईवी की बात करते हैं, इंप्लाइड वॉलेटिलिटी। अब देखो यहाँ पर इंप्लाइड वॉलेटिलिटी दिख रहा है 11.52।
हम्म
इस स्ट्राइक प्राइस का इंप्लाइड वॉलेटिलिटी इज 11.52।
हम्म
अगर ये 11.52 12.52 हो जाता है तो आपको अठारह सौ तिरालीस रुपया और मिल जाएंगे। क्यों मिलेंगे? क्योंकि आपने जो प्रीमियम खरीदा हुआ है उसका दाम बढ़ जाएगा।
राइट राइट ओके
ठीक है, मार्केट में बढ़ जाएगा दाम क्योंकि आपने लिया हुआ है। ओके, और जो आपको बेचा हुआ है उसको नुकसान होगा क्योंकि मार्केट पे दाम बढ़ जाएगा, वॉलेटिलिटी आई है, मार्केट पे दाम बढ़ गया तो ऑब्वियसली उसको नुकसान होगा और आपको प्रॉफिट होगा। तो जब भी आप ऑप्शंस का पे ऑफ डायग्राम बनाते हैं तो ये मेजर greeks आपको देखने पड़ेंगे।
सर एक कंफ्यूजन है सर, जो वोलैटिलिटी बढ़ती है ज़रूरी नहीं है मार्केट का प्राइस भी बढ़े हो तो कम भी हो सकता है।
हम्म, प्रीमियम बढ़ेगा क्योंकि सेलर को घबराहट बढ़ेगी, तो सेलर नेक्स्ट ट्रेड में बोलेगा अरे अब तो मैं हाई प्रीमियम चार्ज करूंगा।
अच्छा। ओके।
उसके नेक्स्ट ट्रेड में अरे मैं तो अब तो हाई चार्ज करूंगा।
हम्म
पुराना जो हो गया हो गया, बट जो नया होगा एटलीस्ट उसमें तो वो हाई चार्ज करे।
हम्म Right, got it.
So whenever we are talking about options trading, you have to calculate payoff diagram like this, and you have to see the delta, the theta and the vega.
hmm
Gamma मैं बाद में कवर करूंगा, but at least delta, theta, vega आपको देखना है।
ओके।
इसका भी इंपैक्ट आपको समझ में आ गया। जब आप बाई कर रहे हैं तो theta इज नेगेटिव, मतलब हर दिन आपके पैसे लग रहे हैं और इतने रुपए लग रहे हैं, क्योंकि theta का इंपैक्ट हर दिन टाइम डिके है, like that ice cube, right.
अच्छा। हम्म
Typically theta एक कुंभकर्ण की तरह है, वो पहला कुछ दिन सोता रहता है, फिर जब जागता है तो बहुत जोर से फिर गिरता है।
हम्म
तो उसका ग्राफ ऐसे होता है, देखो, ठड़क
ओके।
ऐसे रहता है। फिर तो जब भी एक्सपायरी आने वाली है तो पहला दस दिन तक वो उतना उसका theta का इम्पैक्ट नहीं है, बट लास्ट के पंद्रह दिन में बहुत जोर से इम्पैक्ट आ जाता है।
ओके।
तो जब भी कोई Option Trading स्ट्रैटेजीज करता है तो they take care of this fact कि theta का इम्पैक्ट थोड़ा लास्ट में आता है तो मैं लास्ट में सेलिंग स्ट्रेटजी यूज करूं और शुरू में मैं बाइंग स्ट्रेटजी यूज करूं, बिकॉज उसमें impact of theta is relatively lesser when you are buying.
हम्म अच्छा।
तो delta इंपैक्ट, theta इंपैक्ट और vega इंपैक्ट, ये तीन इंपैक्ट को समझना जरूरी है। और जब भी अपने ऑप्शन स्ट्रेटजी बनाते हैं इन तीन के अराउंड बनाते हैं।
ओ
आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि आप delta खेलना चाह रहे हैं, theta खेलना चाह रहे हैं कि vega खेलना चाह रहे हैं।
हम्म अच्छा, तो I can not combine all the three and then
Typically people either want to play delta कि हम स्टॉक में तेज़ी या मंदी खेलना चाह रहे हैं,
हम्म।
और I want to play theta कि हम टाइम वैल्यू खाना चाह रहे हैं, या I want to play volatility और vega कि हमको एक्सपेक्टेशन है कि वॉलाटिलिटी बढ़ेगा तो इसीलिए हम इसको खरीदना चाह रहे हैं।
हम्म। हम्म। Okay.
The moment you have clarity कि तुम delta खरीदना चाह रही हो, तो तुम gamma और theta और vega को हेज कर लोगी।
हम्म। हम्म।
अगर स्ट्रैटेजीज बना रहे हो, एडवांस स्ट्रैटेजीज।
हम्म।
अगर आप theta करना चाह रहे हैं तो आप delta और vega को हेज कर लेते हैं।
हम्म।
बहुत सारे स्ट्रैटेजीज हो सकते हैं, मतलब ये इतना बड़ा डोमेन है Options Trading कि जो सीरियसली इसमें घुसेगा ना इतना मजा आएगा, और इसमें क्रिएटिविटी बहुत हो सकती है।
हम्म।
It is like there is a you know canvas and you can paint your own story.
hmm. Hmm. Okay.
So I am going to cover basic stuffs, but obviously अगर आपको एडवांस ऑप्शंस पे जाना है तो you have to go deeper into it. जो हम Learn2Trade में उतना एडवांस कवर नहीं करेंगे, बट एक मोर और लेस स्ट्रैटेजीज जो टिपिकली लोग करते हैं, जो कर सकते हैं, वो हम लोग डिस्कस करेंगे, और हर स्ट्रैटेजी का क्या इम्पैक्ट होता है और आपको स्ट्रैटेजी को कैसे प्ले करना है वो हम लोग डिस्कस करेंगे।
Okay.
Right?
Okay.
As a individual retail investor you will have propensity to buy because उसमें प्रीमियम कम लगता है, बट लोग ये नहीं समझते हैं कि बाय करने के डिसीजन के पीछे ये तीन कैरेक्टर है, इनको भी समझना पड़ेगा कि आप बाय क्यों कर रहे हैं।
हम्म।
आप delta खेलना चाह रहे हैं, आप, आपको क्या पता है कि vega का इंपैक्ट आ सकता है? क्या आप रियलाइज करते हैं कि theta के कारण आपका टाइम डीके के कारण पैसा लग सकता है?
हम्म।
ये अगर समझ लो और स्ट्रैटेजी उस हिसाब से इवॉल्व कर लो तो फिर आपके ऑप्शंस के अंदर में पैसे लगेंगे नहीं, पैसे आप कमा पाओगे और प्रॉपर स्ट्रैटेजी के साथ में पैसों को और मल्टीप्लाई कर पाओगे।
हम्म। ओके, ठीक है।
ठीक है, कई बार होता है कि हमारे पास में स्ट्रैटेजीज होती हैं जो हम कैश मार्केट और डेरिवेटिव ऑप्शंस को यूज कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
कई बार होता है जैसा कि आपने कहा कि सर क्या मैं दोनों तीनों को यूज कर सकती हूँ कि delta और theta दोनों को यूज करके काम करूँ, क्यों नहीं कर सकते हैं? एग्जाम्पल के तौर पे अगर आपको तेजी खेलना है और महीने के स्टार्टिंग में खेलना है जहां theta का इंपैक्ट कम होता है तो आप कॉल लेके काम करेंगे।
हम्म। हम्म।
बट अगर मिड ऑफ द मंथ में काम करना है जहां theta का इंपैक्ट होना चालू हो जाता है तो कॉल लेके काम करोगे तो theta का इंपैक्ट आ रहा है तो आप पुट बेच के काम करोगे।
हम्म।
तो आपने एक क्वेश्चन पूछा था ना कि सर तेजी खेलना है तो मैं कॉल लूं कि पुट बेचूं?
ओके।
उसको उस वक्त आपको देखना पड़ेगा कि मेरा वॉलेटिलिटी क्या चल रहा है मार्केट में, मेरा theta का इंपैक्ट क्या चल रहा है।
हम्म।
तो अगर मेरे को कंबाइन करना है तब फिर मैं डिसीजन को अकॉर्डिंगली यू नो चेंज कर सकती हूँ यार।
राइट। ओके।
ठीक है, थोड़ा कॉम्प्लिकेशन हो जा रहा है क्या?
नहीं सर।
ठीक है ना, ठीक है, चलिए।
हाँ सर।
तो दोस्तों ये था ऑप्शंस का तीसरा क्लास जहां पर मैंने एक और नेक्स्ट लेवल का कॉम्प्लिकेशन ऐड कर दिया, बट सिंपल रखा है ताकि आप चीज़ों को समझ पाएँ। अ, ये तीन कैरेक्टर से दोस्ती करना बहुत ज़रूरी है।
delta, theta, vega, ये तीनों आपके दोस्त हैं। आपको मानना पड़ेगा ये दोस्त हैं और आपको हेल्प करने के लिए बने हैं, ये आपको डराने के लिए नहीं बने हैं। तो इनके बारे में और सीखिए। Elearnoptions के ऊपर में हमने फ्री बना रखा है, मैंने अच्छे से समझाया है। फिर से आप प्रैक्टिस करेंगे, ऑप्शन में प्रैक्टिस करेंगे तो और बेटर आप सीख पाएंगे। जितना आप इसके साथ में समय बिताएंगे उतनी दोस्ती और मजबूत होगी, और जितनी दोस्ती मजबूत होगी उतना वो आपको सपोर्ट करेगा, है ना। चलिए दोस्तों, ये ख-, समाप्त करते हैं वीडियो। आशा करता हूँ पसंद आया होगा और मेरे और वीडियोस को शेयर करते रहिएगा और ये पूरे सीरीज़ को शेयर करना बहुत ज़रूरी है बिकॉज बहुत ज़बरदस्त काम हो रहा है और आप भी आई एम श्योर एक्नॉलेज करेंगे कि काम बहुत अच्छा हो रहा है, मेहनत बहुत जा रही है। चलिए बाय बाय, टेक केयर, अगले वीडियो में मिलते हैं।